पुरदेनी शर्वात काश्मीर थी करिये तो भारे बंदोबस वच्चे सोमवारे घाटी मां शांती पूर्ण रते बकरी इदनी उजवनी थाई जमो कश्मीर ना मुख्य सचीवे आजे पत्रकारों ने सबोता कायू कि घाटी मां जरूरी नियन त्रणों ने पगले शांती बहाल थे शकीशे इस बार जो है पुछले एक वीक में वी आज़ ग्रेटफुल कि एक भी कैश्वेल्टी नहीं हुई है तो अगर इसको परिपेक्ष में देखें परस्पेक्टिव में देखें तो रिजनेबल रेस्ट्रिक्शन इंपोज करने से अट लीस्ट वी आफ दिन एबल तो सेवे हुमन लाइफ और दाट इस दी प्राइरिटी अफ दे गावर्मेंट क्रिकेट प्रेमी असगर अली कारगिल ना उचा पहाड़ों पर आवेला लातुगा मा तेओ क्रिकेट चाचा नामें उलखाई छे जो जो हम देख रहा है यहां से तीन किलोमेटर दूरी में हम इस वकत है यह हमारा गउंग है यह हंदुस्तान की आखरी गउंग है तेमने 20 वर्ष पहला भारत पाकिस्तान वच्चे थैला कारगिल युद्मा भारत यह सेना नी खुब मदद करी हादी जो के आज यते वो भारत सरकार थी नाराच छे तेव पोतानी भडास आक्रमक बेटिंग द्वारा उतारे शे अने कारगिल नाराज नागरी को प्रदेशन करीने लहना लोको छेला घणा समय थी यूनियन ट्रेडिटरी नी मांग कता आव्या छे अने ज्यारे लहने केंद्रो शासित प्रदेशनों दरज जो मुड़यो तो अहीना लोको मां खुशी नी लाहर छवाई गई लेकिन यहाँ कारगिल में जहां पर मुसलमानों की एकसरिय थे यहाँ इस फैसले से लोग खुश नहीं हैं आखिर क्यों लोगों में गुस्सा है पड़े लिखे नाजवानों में गुस्सा है कि हमें पूछे बीना हमें पता ही नहीं है कि हमारे साथ हो क्या रहा है ले अने कारगिल मा परस पर नाराजगी वर्षो थी छे अहीं कारगिल ना लोकों नो काश्मिर घाटी साथे प्राचिन समय थी संबन छे जी बिलकुल कल्चरल लिंक्स हैं हमारा देखे इस वकत जोजिला एक ऐसा धर्रा है जो हमारे लिए लाइफ लाइफ लाइन की हैश्चत लगता है और जमाने कदीम से हमारे लिए जो भी अजनास खुर्दगी हो या कोई भी स्टॉकिंग का सामान हमें यहां करना हो तो हम कश्मीर से लाते हैं कश्मीर पर डिपेंड रहते हैं जो ही बर्फ पिगलने लगती है हम जल्दी कश्मीर पहुंच जाते हैं और बर्फ पढ़ने तक आखरी दम तक हमारे जो राबिता रहता है वो कश्मीर से रहता है पांच ओगस्थी जम्मु काश्मीर ना घणा विस्तारों मा आनिने विरुध नाराजगी छे घाटी मा केटलाग देखाऊ पन थाया तो मुबाईल फोन, लेंड लाइन अने ब्रॉडबेंड सुविताऊ हजी पन ठप छे सामान्य जिन जीवन ने भारे असर थवा पामी छे तो भारत ने पाकिस्तान बनने पुतानों स्वतंत्र दिवस उजवा जई रहा छे बनने देशों वच्चे सबंदों मा काश्मी नो मुद्दों हमेशा केंदर स्थाने रहा छे तेरे आजादी थी शरू करीने अत्यार सुधी काश्मी रिववादना घटना क्रमपर एकनाश रह करी है भारत पाकिस्तान वच्चे काश्मी ने लेने ब्या युद्ध थया छे 1144 मा भारत पाकिस्तान ना भागला पड़या बन्ने देश ब्रिटिश राजमा थी आजाद थया अने जड़ब थी सर्होदो दुराता बन्ने तरफ लाको लोको बेघर बन्या तेना पगले थयली हिंसा मा पांट लाक थी वदू लोको ना मौत थया भागला पची तरत अज पहलो युद्ध थयू काश्मीर मा राजा हिंदू अने बहुमती प्रजा मुस्लिम होई कोकडू गुचवायू काश्मीरे कौनी साथे जोड़ावू ते मुद्धे असंतोष उभो थयो पाकिस्तानना कबिलावे आक्रमन कर्यू ते पची काश्मीरे भारत मा जोड़ावानू नक्की कर्यू अने अन्ते युद्ध थयू ओगनिसोगणपचास मा युद्ध विराम रेखा नक्की कराई बैत रुत्याँस हिस्षो भारत मा गयो अने बाकीनो पाकिस्तान मा विराम नो भंक करी एक बीजाना प्रदेश मा प्रभेश्या जीत कोई नी ना थाई ओगनिसोगणपचेर मा सिमला करार ना पगले युद्ध विराम रेखा नियंतरन रेखा मा फेरवाई जिती एक बाजू भारत प्रशाशित काश्मीर अने बीजी बाजू पाकिस्तान प्रशाशित काश्मीर बन्यू विबाजित काश्मीर मा बन्ने देश नी सेनाए एक बीजा सामे मोर्चा वांडिया बन्ने वच्चेनवा घर्शन क्यारे मोटू स्वरूप धारन करीले तेवी शक्यताओ रहती ओग्णिस्व नेवना दाइकाना अन्ते बन्ने देशो नुकलियर पावर बन्या तक्रार अन्ते युद्मा परिणमी पाकिस्तान ना सैनिको औने चरमपन्थियों भारतिये चौकियों पर कब जो जमावयो भारते भुमीदण औने हवाईदण ना हुमलाती दुश्मनोंने पाचाख देड़या 2003 मा भारत औने पाकिस्तान युद्मो कोफी औने नियंत्रन रिका माटे तैयार थाया पड़ काश्मीर मुद्दे हजो विवाद औने तनाव जारी छे तो काश्मीर विवाद मुद्दे अमें थोड़ी बार पहला जबात करी BBC समवाद दाता जुबेर एहमाद साथे जियो छिल्ला साथ दिवस्ती काश्मीर मां रिपोर्टिंग करी रहाता काश्मीर मां रिपोर्टिंग करनार BBC समवाद दाता नी नजुबेर के विचे काश्मीर नी हाल नी परसती रुकाई विराम हाटे मढ़िये थोड़ी जुबार मा पिराम बात फरीश वागत छे अपने वीबीसी समाचार मां हुच्व अपनी साथे प्रिजल शा दराम पहला में आपने काश्मीर ना मुद्दाने लईने आजा दीना समय थी अत्यार सुदीनों ए विवाग अने तेनी टाइम लाइन रजु करी तेरा आजे 78 मां दिवसेपन जम्मु सहित गाटी ना मोटा भागना विस्तारों मां लॉक्दाउन नी स्थिती छे यवामा काश्मीर नी वास्तविकता शू छे एवशे हमें थोड़ी वार पहला वाद करी BBC समवाद आता जुबेर एमाच साथे जो आजेच काश्मेर सी दिल्ली पहुचा छे आमेद इमने पूछियो कि तिमने घाटी मां शूवन भव्यू पांच अगस्त को हम घाटी पहुचे थे तो जब हम पोचे तो लोगों ने हमें ये कहा कि घाटी पूरी दुनिया से कट कर रहे गया है वो सही था क्यूंकि जितने भी कम्यूनिकेशन के साधन से सब बन थे चाहे वो टेलेफोन लाइन हो या ब्रॉड बैंड हो और कर्फ्यू लगा दिया गया था लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल पा रहे थे तो ऐसा सही मालों में हमें भी लगा हम बहुत सालों से कश्मीर जा रहे हैं हमने रिपोर्टिंग कि हमें ऐसा कभी नहीं लगा था कि वहां से हम अपनी लोगों से बात करके रिपोर्ट दिल्ली तक पहुंचा सके कोई साधन नहीं था हम एरपोर्ट पे जाके लोगों को द जनोंने हिम्मत करके की बहुत सारे ऐसे लोग जो आफ दे रिकॉर्ड बात कर रहे थे वो कैमरे पे नहीं आना चाहरे थे उनको डर था कि अगर हम अपनी राय रखेंगे तो पुलीस अगले दिन आके हमें गिरिफतार कर सकती है कुछ दिनों तक ऐसे ही महौल रहा उसके के पुलीस ने स्कुरिटी फोर्स ने जवाब भी दिया एक जगा थोड़ा थोड़ी हिंसे जादा हुए लेकिन ओवरॉल अगर आप वैली में देखे तो बहुत भारी इस जिस तरह की वालेंस की सरकार को आशंकत ही वैसे हुई नहीं तो क्या वैसे भी लोग है जो सरकार क कि इस फैसले का समर्थन करता हूँ अफकोर्स आप ढूड़ने जाएंगे दो चार जरूर मिल जाएंगा ऐसे लोग लेकिन जो ओवरॉल मिजॉरिटी है घाटी के अंदर रहने वालों की जो सतर लाग की आबादी है उसमें से आप चिराग लेकी जाएंगे तो बहुत कम ल जाएंगे उनकी नेताओं को गिरफतार करके रखावाज और नजर बंद करके रखावाज जिसके कारण जो प्रो इंडिया लेमिंट्स था वह भी नाराज है वहाँ आपने आपने काफी सारी परसति देखी है आप श्री नगर में भी गए हो जमू में भी गए हो इस पार लोग ये बताने से बड़े-बड़े सीनियर जर्नलिस्टों से भी जब बात करते जो लोकल वहाँ पर तो ये कहने से बिल्कुल I mean they're not able to confirm कि क्या हो सकता है किसी को नहीं मालूम कि कितने दिनों तक चलेगा लेकिन आम धारना ये है कि इस फैसले का स्वागत नहीं क आप ये घाटी के लोगों ने तो ये लंबा चलेगा कि शकल में किसूरत में चलेगा ये किसी को नहीं मालूम कि कि लीडरशिप सब अभी ऑंदर जा तो नजर बंद है गिर अफ्तार क्र लीगा है वो लीडर लेस्ट समाझ इस वक्त अगाटी का तो व जाहिरएं उनको को लिलर्शिप नहीं है तो किस तरफ पूरी एक पूरा समूह आगे बढ़ेगा ऐसा तो नहीं होता है तो मुझे लगता है कि अभी किसी को नहीं मालूम कि कब तक चलेगा तेरहावे जो इश्व में से राउंड़ जिमाशे विश्वनान ने समाचार संक्षिप्तमा मैकसिको मां बे यूटियों पूलिस पर रेप नो आरोप लगावे छे जिनापटी मैकसिको सिटी मां यूटियों ने न्याय मढ़ी रहे तेवी मांग साथे देखाव थया जिमा लगभग 300 प्रदशन कारियों भाग दितो किरकेसान ना पूर्वर रास्ट्रपती अलजाम बैक अतान बावेवे पर हत्या अशान्ती फैलावानों अने बंधक बनावाना प्रयत्नने लईने आरोप मुकवा मावे छे जोके पूर्वर रास्ट्रपती ये पोताना पर लागेला आरोपो ने नकारी दिजा छे आस्ट्रेलिया ना सिगनी शहर मा एक हत्यार बंध व्यक्ति नी धर पकड करवा मा आवी छे आव्यक्ति एक महिला पर छरी वड़े हुमलो करें अगटना समय एस थाड़ पर हाजर लोकोय आव्यक्ति नों गहराव करें लिदो और पशी पोलिस ने हवाले करें दिदो दक्षन प्रशानुक्षेत्र मा स्थित्वाल हुना बड़ा प्रदाने जनावी छे के क्लाइमेट चेंज मा था परिवर्दर ने रोकवा माटे आस्ट्रेलिया बले जितला रुपया नाकवा हुए इना खे पड़ा पगला थी तित्ते नी जवाबदारी मां थी बची नही आनी पहला आस्ट्रेलिया प्रशान्त मा हसागर मा आविला देशनी मदद माटे चौत्रिस अबज डॉलर नी बात करी हती तो केरण मां भारे वर्सादना कारणे 88 लोकोना मौत थाया चे अही भूस कलना कारणे हजू पन अनेक लोको धटाया चे तेर केरण ना सौथी वधू असगरस तेवा विस्तार वाईनाड अने मलापुरुमनी स्थिती वर्नावे चे बीबीसी समवात दाता दिपती बाते नी मारा भाई घूम थे गया चे ते मदद करवा गया अने काटमान नीचे दबाई गया मुसा जेवा बिजा घणा चे कारण के केरण मा चला किटलाक दिवसो मा एशीती वधू जमीन धसी पड़वानी घटनाओ बनी वाईनाड नू पुथा माला अने मलीपुरमनू कवल लपरा ने सवथी वधू असर थाई चे भारे वर्साद में कारणे भेखडो धसी पड़ता अनेक गाम दटाया चे आने बचाओ टुकडियो मुरुत देहने बहार काडवा कोशिश करी रही चे वाईनाड नां बेपाडी केंप मा बार वर्षनो लिंटो माताने शोधी रहो चे पिता लौरेन सलामत स्थर नी शोधमा निकड़या पन पाचा फर्या त्यारे बधू तणाई चुक्यो हतू वर्साद वध्यो इटले मारी पत्नी है कहिऊ कि आपने सलामत स्थर पहुची जहिए निलामबर शहर नी पासे आवेला गाम पर भे खड़ो धसी पड़ी हजुपन पचास लोको काटमान नीचे दबायला चे बचावट कड़ियो 40 फूट नीचे दबायला मृत देह काडवा मती रही चे बे बहनोना मृत देह मल्या चे अनगा चार वर्षनी हती एलीना 8 वर्षनी, माता पिता बिजा संता नो साथे बहारावया पंबे बहनो बहार ना निकली शकी सोमवारे स्थानिक चर्च मा अंतीम विधी मार्टे लोगो एक ठाथ हया बन्ने बहनो बच्चे आत्मियता एक लिहती के बन्ने बेहनोंने साथेश दफनावा मावी के रणने हजु गया वर्षना पूर्थी कलवडी न थी त्या बीजापूरे विनाश वेरियो अने एक लोको पायमाल थेचु क्या शे अने नव जीवन शरू करवा मथी रहा छे अधिकार्यों कहे छे के हजु वधारे सहाई नी जरूर छे तरह आजे भारत ना नेक शहरों पूर्णी स्तिती नों सामनों करी रहा छे तरह गुज्रात ना मोर्मी मां मच्छु डेम नी होना रत ए समय नों बीबीसी नों कवरेज जोईशु परन्तु ते पहला बीबीसी समाचार मां आगर जोईशु 40 वरश पहला नी मच्छु होना रत नों बीबीसी कवरेज समय चे विरामनों मरेशु थोड़ी जवारमा बीबीसी समाचार मां फरी आपनों स्वागेच में होचु आपनी साते प्री जल साम तो केरण ना पूर्णी आपने वाद करी पना 11 ओगस्ट ओगणिसोने ओगणाहसी ना गोजारा दिव से मोर्भी मां मच्छू होना रत थे तेने 40 वर्ष पूर्ण थाई गया छता पन इतियास मां सवथी भयंकर होना रतों मां तेनों समावेश थाई छे मोर्भी या होना रत समय बीबीसे तेनों वशेश कवरेश करियो हतूं तो आओ जो ये ओगणिसोने ओगणाहसी ना बीबीसे ना समभाद दाता ब्राइन बैरन द्वारा करवा मावेलू बीबीसे नों कवरेश जीवता बचेला लोको स्थडांतर करी रहा छे कारण के अहीं अन्न के पीवालायक पाणीनी व्यवस्था न थी मोर्बीना मच्छु डेमनी दिवालो पाणीना दबान थी एवी ते तुटी औने ताराजी सर्जी जाने के भूकम पावेो ठेर ठेर आ होनरतनी निसानियों जोई शकाई छे मृत्यों आक वत्ता आदुर घटना नो राजनेतिक विवाद वधी रहो छे एव कहवाय छे के सरकार दुर घटना बाद जड़प्ती पगला लई रही छे पन बिजी तरफ आ समगर घटना माटे सरकार ने जवाबदार गणावमा आवे छे अद्रश्य मूर्बी डेम नंबर बे ना छे सेंट्रल कॉंक्रिट सेक्षन होनारत बाद पन मजबूतु भूछे पन पाणीना मारा थी बाजुने दिवालो भांगी पड़ी कारण के सतत बार गिवस्ती वर्साद वर्सी रहो अतो तेनी थोडिक शणों बाद मूर्बीनु आकर्षन एवो सस्पेंशन ब्रिज 50 फुट पाणीना मोजाना मार्थी तूटी पड़ेव काटमानने लिधे पाणीनु वहन थोडिवार सुधी रोकाई रहो पन त्यार बाद ते समग्र शहरमा फरी वड़िव पाटा पर थी ट्रेन तो जाने एम खड़ी पड़ी जाने रमकडानी होई नदीना आ विस्तार नी नजिक मां कोई पन बच्ची होई एवी शक्यता ओची छे 15 मीटना समय मां समग्र शहर पाणी मां गरकाव थाई गयो मात्र एलो को बच्या हता जियो बे माल के तैना थी उचा मकान मां हता चार दिवस पच्ची नी आ मुलाकात मां मारे काट माल वच्चे थी तो केटलाक तुटेला घर नी उपड़ थी रस्तो पसार करवो पड़ेो जियां थी आर्मी औने बच्चाव टीम हजू मृत्दे काट शे हाल तेओ शहर ना अन्य विस्तार मा बच्चाव कारियमा व्यास्त छे आ घर मा चार जन्नों परिवार रहतो हतो मानवा मावी रहु छे के तेओ बधा आहोना रतमा मृत्यू पाम्या छे गब्रही ने तेओ अगासी पर चड़ी गया आता पन पाणी ना भारे दबान थी तेमनों घर तूटी पड़ी अने तेओ मौत ने भेटया त्रण दीवस बाद वर्साद अने वावा जुड़ो अटकता हेलिकॉप्टर मददे आव्या छे चौकस मृत्यू आँक कहवो हाल शक्य न थी होना रत बाद नदिना काठे अंदा जे आटसो सबनी अंतीम क्रिया करवा मा आवी पन समपूर्ण अंतीम विदी करवानों समय नोह तो आ आँक आम तो चौकस लागे छे तेम छेता स्थानिकोंनों कहवू छे कि 25 सो लोको के तेथी वधू लोको मृत्यू पाम्या छे परन्तु तेना कोई पुरावा न थी दुखनी वात एछे क्या होना रत मा स्थानिकों पन केटले कंशे जवाबदार छे मच्छू डेम तुट्यो तेना 38 सकल्लाग पहला तेमने निकडी जवानी सुचना आपवामा आवी हती पहला केटलाग वर्षों मा आवी चेतरवनी आपवामा आवी होवा छता कोई दुर घटना नोहती बनी एटले केटलाग लोकोई चेतरवने नी अवगणना करी तेरे होंकोंग ना अंतरास्ट्रिय आएरपोर्ट पर सरकार विरोधी प्रदर्शन यतावा छे जिना लिते 27 बीजा दिवसेपन फ्लाइट्स रद करवामा आवी दुन्याना सौथी वधारे व्यसरे नहरा एरपोर्ट मानू एक एवा आ एरपोर्ट पर देखावकारो पाचला पांच दिवसोथी डेरो नाखिने बेठा छे जोके साथेश तिमने एडरपन सतावी रहो छे कि तिमनों देश मेजिंग साथे नी संबंधित स्वतनत्रता गुमावी रहो छे अने आ कारणे असमती नी लहर उठी रही छे पोतना बाड़कोना भविश्यनी चिंता करी रहेला वाली ओपन तेमा शामेल छे होंकोंग मा माता पिताने तेमना नाना बाड़कोना भविश्यनी लहने चिंता छे अने एटला मांटेज तियो आ विरोत प्रदर्शन मा भाग लह रहा छे होंकोंग मा छेला गणा समय थी आवाज दर्शियों जोवा मड़ी रहा छे पन लोक साही तरफी प्रदर्शनों हवे नवारूप लेई रहा छे आशान्ती पूर्ण रेली होंकोंग ना ए परिवारूत वरा आयोजीत कराई हती जेवो तिनना बाड़ोकोना भविश्यने लेने चिन्तिच छे मारा बे बाड़को छे अने मने लागी रहुछे के होंकोंग नू वातावराण मारा बाड़को माटे अयोग्या छे करणके सरकार अने पोलिस एम बनने होंकोंग नी स्वतंत्र ताने खतम करी रहा छे होंकोंग वर्षो थी स्वतंत्र रहुछे मारे बे दिखरा चे, एमाँ थी एक साथ वर्षनों औने बीजों बे वर्षनों थवा आपयो चे माने लागे चे के मारा दिखरा उनों कोई भविष्य न थी औने एटले चूँ हैं आवी चूँ अने तमना माटे अवाज उठावी रही चू अमें आश्रा करिये छे के सरकार्नी आखों खुले और आमारी वातों दिल थी सामपडे तिर लंडन नी एक शाराना अमुक विद्ध्यार्थियो माटे अभ्यास वधूर प्रस्प्रत बनवा जाई रहे हो छे दे रिचर्ड क्लाउट सली स्कूल युनाइटेड किंग्डम नी एक एवी पहली शारा गणाई छे चे विकलांग बाड़कों माटे गेमिंग ने अभ्यास कर्म नोच भाग बनाव माव आवे हो छे आज जहेक अने इमेनियल छे जो विकलांग बाड़कों माटे नी शाड़ा रिचर्ड क्लाउट सली ना विद्यार थियो छे साफी अने ल्यूकानी साथे तेओ गेमिंग क्लास माशे खास रिते बंध बे साड़ेली अने गोठवाएली स्विच अने बटन्स नोँ उप्योक करीने तेओ एक साथे रमी रहा छे जेती फविश्य माँ तेओ आरी ते वधारे सारो देखाओ कर्षे नजिकना फविश्य माँ गेमिंग शाड़ाना अभ्यासक्रम नोँ सत्तावार भाग बनी जशे अने पारमपरिक विश्योनी साथेज तेने भणावा माँ आउशे जेके सेरेब्रल पालसी थी पिडाई छे आने तेने नवी वस्तू शिक्वा माँ घणी मुश्केली नड़े छे ते शाड़ा माँ आ क्लास सिवाई बीजा विध्यारतियों साथे भड़ी नथी शक्तो गेमिंग नो शिक्षन पद्धती तरीके नो उप्योग नवो नथी पड़ अहिया तो गेमिंग गेम रमी शके तेहे तूथी शिक्वाड़ाई छे अने निश्रान तो ना कहवा अनुसार आउँ पहला क्यारे नथी थाईू गया वर्षेज ओफ दशेल्फ कंट्रोलर विकलांग प्लियर्स माटे डिजाइन करेली गेम वेचाण माटे गई हती जेना थी आ प्रकार्ना क्लास इसनों आयोजन वधारे सरड बने छे हव अहिया न शिक्षको आशा राखी रहा छे के गेमिंग क्लास माथी शिक्वाणी शक्यता मात्र अव्विकलांग बालको सुती सिमित न रहे तेरे काश्मीर मां कलम 373 ने हटाव्या बादनी परिस्ति हाली परिस्ति परच किरती श्री कलम थी आज नुगादूर तो बीबीसी समा 4 मांच मारे बसाथ लूच आउते काले फरी मड़ी शू आज समय है कर दो बालको सुति है